एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपका सिंग मीडिया चैनल देख रहे हमारे सभी दश्कों को मेरा प्यार बरा नमस्कार अदाब और सश्यकाल आपको दिखाते हैं उनकी यह वीडियो Dear friends, my greetings to all our nurses on the occasion of the International Nurses Day. I begin by paying homage to our nurses who made the supreme sacrifice in their endeavor to save many lives from the unprecedented COVID-19 pandemic. In India and in Kuwait and all across the world, we lost our medical professionals due to the pandemic. We salute them and pray for their families and friends. Dear sisters and brothers, on behalf of the government and the people of India and the Indian community in Kuwait, I thank each one of you. You have been working so hard and making so many personal sacrifices to save lives in this pandemic situation. I also thank the leadership of the state of Kuwait for their support to the Indian community during this pandemic. वहीं दूसरी और उन्होंने एद के मुबारक सभी को दी है. इद अलफितर की जो सभी को मुबारक देते हुए उन्होंने सभी का दन्यवाद भी किया है. और आपको यह भी बताते चले कि एद का आज चान जो है मैं साउदी अर्भिया दौर में नहीं देखा गया है. इद जो है वह पर्सों है जी यहां थरस्डे को एद होगी. आपको यह भी बताते चले कि थरस्डे, फ्राइडे और सेटर्डे तीन दिन प्राइवेट सेक्टरों को बंद किया गया है. वहीं छे दिन के लिए सबी गोर्मेंट सेक्टर वा बैंक जो है बंद रहेंगे. इद मुबारक तू और बंद रहेंगे. शेक मिशल अ अमन अ जाबर सभा, Crown Prince of the state of Kuwait. लिस हैंस शेक सबा कालिध अमद असभा, Prime Minister of the state of Kuwait. इद मुबारक ओसो फो गॉबर्मेंट और अच्डे और फिनली पोल कॉ फे तीन अ कॉबडेंगे. I also extend my warm greetings to all my Indian brothers and sisters in Kuwait. इडिल्फितर इडिल्फितर is a special festival in India, a land with abundant diversity of religions and beliefs, with people from different socio-cultural, linguistic and religious backgrounds living in complete harmony. This year, all across the world, we observe इडिल्फितर in the most difficult of times for humanity due to the COVID-19 pandemic. During the last few weeks, our brothers and sisters in India have been facing many challenges. I am confident that in coming weeks, through our whole-of-society and whole-of-government approach, we will be able to overcome these difficult times and defeat this pandemic comprehensively. I thank the government and the people of the state of Kuwait and the vibrant Indian community in Kuwait for extending their healthy hand to save lives in India. कर्फियू बिल्कुल ही खतम जी हां, कुवेट के अंदर कर्फियू कर्फियू कर रात को बारा बजे के बाद से खतम हो जाएगा, आप 12 बज़े के बाद कहीं पे भी गूमने के लिए जा सकते हैं वहीं आपको बता दूँ कि पार्शल कर्फियों भी बिल्कुल बंद कर दिया गया है लेकिन आप यह ध्यान रखिएगा कि करोना के नियमों का आपको पालन करना होगा वहीं अगर आप कमर्शियल जो वर्क हैं चाहिए मोल हो या फिर मार्किट्स हो वह सबी रात को 8 बज़े बंद हो जाएंगी वह सुबह 5 बे तक सबी काम बंद रहेंगे लेकिन आप यह भी ध्यान रखिएगा कि जो भी आपको कॉप्रेंट रसाइटी में जाना है या फार्मेसिज वगारा है होस्पिटल वगारा है वह सबी 24 गंटे के लिए ही ओपन रहेंगे क्रोनवारे केसी की बात करूँ तो पिछले 24 गंटे के अंदर मनिस्ट्य ओफ हैल्द वारा 978 केसों की पुष्टी की गई है जो केस जो क्रोना के पुष्टी मिले हैं वही साथ मोतो की पुष्टी भी की गई है वहीं एक्सपर्ट का कहना है कि केसी जो है आने वाले समय के अंदर और कम देखे जा सकते हैं दूसरी और अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया के अंदर आज भी 3,60,000 से उपर केस जो है वहीं देखने को मिले हैं वहीं मोतो की संख्या में भी कोई कमी नहीं देखी गई है मोतो की जो संख्या है वहीं आज भी 3800 के पार है वहीं आपको या भी बताए चले हैं कल की न्यूज में हमने आपको बताया था कि काफी शव जो है गंगा के अंदर मिले है आज गोर्मिंटर ने सकती से पेश आते हुए साफ कह दिया है कि जितनी भी लाशे अभी तक मिली है अभी 70 से उपर लाशों का आंकड़ा जा चुका है जितनी भी लाशे गंगा के अंदर से मिली है सभी का पोस्ट माडम करने के लिए कहा गया है वह पता लगाने के लिए का गया है कि यह किसने भाई है वह उनके उपस्टिक एक्शन लिया जाएगा वह सभी के उपर कानूनी कारवाही भी होगी एक बहुत ही बड़ी न्यूज हमारे बीच में आ रही है कल 400 बेड का जो है उद्गाटन किया गया था सिख कम्यूटी के द्वारा आपको बता दे कि यह 400 बेड का जो उद्गाटन किया गया था इसके अंदर 2 क्रोड अमिता वचन जी ने दिये थे जो वोलीवूड के काफी बड़े हीरो है आपको यह भी बताए चले कि इसका काफी विरोध किया गया है वह सिख कम्यूटी का कहना है कि यह 2 क्रोड रुपे वापस किये जाए हमें किसी के भी टुकडों पर पलने की जुरूरत नहीं है ना ही हमें ऐसा पैशा चाहिए जो शोशल कारें न करते हों सिरफ पब्लिसिटी के लिए पैसा देते हो क्वेत के अलमिसाइल एरिया से हमारे बीच में खबर आ रही है अरम न्यूस टाइम के अनुसार एक क्वेती वूमेन ने अपने पती को हथोड़े के साथ मानने की कोशिश की वही आपको बता देंगी पुलिस ने यह केस अपने अंडर ले लिया है वही इनके उपर कानूनी कारवाई हो रही है परसों जो ईद के लिए प्रेयर होगी उसके लिए पंदरा सो मस्जिदों को त्यार कर दिया गया है वह काफी स्टिक होते हुए गोवर्मेंट ने यह काया कि पंदरा मिनट से उपर की प्रेयर नहीं होगी वह जितने भी लोग महाँ पर प्रेयर करने के लिए पहुंचेंगे उनको सोशल डिस्टेंसिंग का पारलन करना होगा वही स्टिक मिडिया चनल आपको यह बता रहा है कि किर्प्या आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें कही ऐसा नहो ईद के दिन आपके उपर कानूनी कारवाही हो जाए आज कुएत के अंदर किया गया प्रोटेस्ट जी हाँ आप से बहुत दूर हैं लेकिन हम सब भी वहां के मुसलमानों के साथ हैं आईए आपको दिखाते हैं यहां की एक वीडियो कुएत में सबी रेस्टरां वर कैफेस को दी गई इजाज़त मनिस्ट्रियों फैल दुआरा जितने भी यहां पर रेस्टरांट्स हैं वर कैफेस हैं उन सबी को करोना की वेक्सिन लगाने की जाज़त दे दी गई है और यहां बहुत ही जल्द समापत हो जाएगा वहीं जैसे ही जो है वेक्सिन जो है वेक्सिन कम्प्लीट हो जाएगी इन सबी करमचारियों को उसके बाद हो सकता है कि यहां की गवर्मेंट यह फैसरा ले कि जो है आप अंदर बैठकर खाना खा सकते हैं यह थी आज की मुख्या खबरे मिलता हूँ नई खबरों के साथ तब तक रखिया अपने आसपा सफाई करोना से बचे रहें धन्यवाद